तो स्वागत है आपका फिर से एक बार आपके अपने चैनल quantamatics में। आज हम Number System के क्लास नंबर फोर में हैं। सीखेंगे क्या Rational number पे कुछ क्वेश्चंस आते हैं, उनको कैसे करना है। Rational number कहते ही ये फ्लैश होता होगा कि हमने Rational number में सीखी क्या थी, टर्मिनेटिंग, non-terminating decimal, और इसी पे बेस्ड क्वेश्चंस आते हैं। पहला आज का क्लास का टारगेट जो होगा वो ये होगा कि हम कैसे प्रेडिक्ट करें कि कोई Rational number का जो डेसिमल रिप्रेजेंटेशन है वो टर्मिनेट करेगा या नहीं करेगा। इसको बिना डिवीजन के हम प्रेडिक्ट कैसे करते हैं, पहला टारगेट तो ये। सेकेंड थिंग, आज के क्लास का जो स्कोप है हमारा, जो टारगेट है हमारा, वो ये होगा कि दो Rational number के बीच में हम कुछ और Rational number फाइंड कैसे करते हैं। ठीक है, तो क्वेश्चंस में जाने से पहले कुछ ये सारे कॉन्सेप्ट हम क्लियर करना चाहते हैं। How to find rational number between any two given rational number. तो इस पे कुछ कैटेगरी करके हम सीखते हैं कि जब आपको दो Rational number दिए होंगे और सिर्फ उसके बीच का एक Rational number पूछेगा, तो अगर केस ऐसा है कि सिर्फ आपसे एक ही Rational number पूछा गया, फॉर एग्जांपल अगर मैं कहूं कि one by four and one by three के बीच में आपको बोला गया है कि कोई एक Rational number निकालो, तो इसको करने का तरीका यही है कि दोनों का आप एवरेज निकाल दो, that means one by four plus one by three by two. Unique नहीं होगा क्योंकि सिर्फ एवरेज निकाल के ही जो आएगा वही उसके बीच का, इनके बीच में लाई करने वाला Rational number नहीं होगा, बल्कि उसको आप थ्री से डिवाइड करो तो भी वो उसके बीच का ही Rational number होगा। तो दैट मीन्स फोर थ्री जा twelve, four plus three seven by two, seven by twenty four. ये एक Rational number हो सकता है इसके और इसके बीच का, वो एक वही होगा ऐसा नहीं कह रहा हूं। Rational number जैसे ही फाइंड करने दिया तो आप समझ लो कि यूनिक नहीं होगा, आप जो निकालेंगे वो कई सारे होंगे। ठीक है, नेक्स्ट, अभी तो एक निकालना था, अगर मेनी निकालना है, अगर आपको एक से ज्यादा Rational number निकालना है तो ये भी डिपेंड करता है। देखो ये भी मैं दो हिस, दो टाइप से जो क्वेश्चंस आते हैं उसको मैं एग्जांपल के साथ रख के आपको समझाना चाहता हूँ। अभी मैं कुछ बोलूँगा, हो सकता है आपको समझ में ना आए, एग्जैक्टली आपको चीज़ें दिखेंगी तो बहुत बेहतरीन ढंग से समझ में आएगा चीज़, ठीक है। तो मान लो मैं कहता हूँ minus three by four and five by six के बीच में हमें पाँच Rational number निकालने हैं। तो स्टेप्स गौर करो, पहले क्या करना है कि जो दो नंबर दिए हैं, दो Rational number दिया है आपको, उसका डिनोमिनेटर को सेम कर दो। तो डिनोमिनेटर है फोर और सिक्स, सेम करने के लिए दोनों को ट्वेल्व बनाना पड़ेगा, और ट्वेल्व बनाने के चक्कर में आपको three by four, minus three by four में ऊपर नीचे तीन से डिवाइड करना पड़ेगा और फाइव बाई सिक्स में ऊपर नीचे दो से डिवाइड करना पड़ेगा। मैं डिवाइड बोल रहा हूँ, मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो ये बन जाएगा आपका माइनस नाइन बाई ट्वेल्व और ये बन जाएगा ten by twelve. Minus three by four he actually nine by twelve है, माइनस नाइन बाई ट्वेल्व, और फाइव बाई सिक्स ही एक्चुअली टेन बाई ट्वेल्व है। तो मैंने कुछ चेंज नहीं किया, मैंने बस काम को आसान बनाने के लिए पहला स्टेप्स क्या लिया कि डिनोमिनेटर को सेम बना दो, क्योंकि जब मुझे इसके बीच का पाँच Rational number निकालना होगा तो बड़ा आसान हो गया। देखो इसके बीच का मतलब minus eight by twelve, minus seven by twelve, इस तरह से चलता चला जाएगा। इससे पहले रखो, that is nine by twelve, eight by twelve, seven by twelve. तो मैंने अभी पाँच लिख ही दिया है, आप और भी निकाल सकते हैं, पाँच क्यों दस निकाल सकते हैं, ठीक है। तो एक तो ये कि आपको साफ-साफ दिख रहा है कि गैप ऐसा है जो आप डायरेक्टली लिख सकते हैं नंबर को उठा करके, ठीक है। तो ये सारे तमाम नंबर जो हैं वो माइनस थ्री बाई फोर और फाइव बाई सिक्स के बीच के Rational number हैं। क्लियर, स्टेप समझ में आया? डिनोमिनेटर को सेम करना है और इसके बाद और या इससे पहले के सारे फ्रैक्शंस को लिख देना, सारे Rational number को लिख देना है। दूसरा एग्जाम्पल मैं क्यों ले रहा हूं ये आपको अभी समझ में आएगा। जैसे मैं कह रहा हूं अगर कि two by three and three by four के बीच में आपको पाँच Rational number निकालने हैं। तो पहला स्टेप तो वही भाई कि डिनोमिनेटर को सेम करो। डिनोमिनेटर सेम करना है, अगेन इसको भी ट्वेल्व बनाना होगा, इसको भी ट्वेल्व बनाना होगा। तो इसको ट्वेल्व बनाने के लिए ऊपर और नीचे चार से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा और इसको ट्वेल्व बनाने के लिए ऊपर और नीचे तीन से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो ये आपका बन गया एट बाई ट्वेल्व और ये आपका बन गया नाइन बाई ट्वेल्व। यहाँ नंबर इतने दूर थे कि हम डायरेक्टली विदाउट डूइंग एनीथिंग उसके बीच के बहुत सारे Rational number लिख सकते थे, जबकि पांच ही हमसे पूछा था। अब देखो eight by twelve means two by three और nine by twelve means three by four, इसके बीच के पांच Rational number लिखना उतना भी आसान नहीं होगा, क्योंकि एट और नाइन डिनोमिनेटर को ट्वेल्व ट्वेल्व रखते चले जाना, एट और नाइन का गैप उस तरह से नहीं है जिस तरह से माइनस नाइन और टेन का था। क्लियर? तो इसीलिए आपको एक स्टेप्स और करना होगा।
और वो ये कि जितने Rational number आपको निकालने हैं उसको एक बढ़ा दो और उतने से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दो। क्लियर? पाँच Rational number निकालने हैं तो छः से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दो। तो आओ पहले यहीं पे करके फिर बढ़ते हैं आगे। तो six by six, six by six, ये एक स्टेप याद रखना होगा तब जब गैप कम हो, गैप ना के बराबर हो, ठीक है। पाँच Rational number हम नहीं लिख सकते। तो ये बन गया आपका 48 बाई 72 और ये बन गया आपका 54 बाई 72। अब इसके बीच का पाँच Rational number आप बहुत आराम से लिख सकते हैं, क्योंकि डिनोमिनेटर को 72 ही रखना है। एक, दो, तीन, चार और पाँच। डिनोमिनेटर 72 72 रख दिए। अब 48 के बाद that is 49 और 54 से पहले तक 50, 51, 52, 53 हो गए पाँच Rational number. आ गया काम समझ में। अब करते हैं क्या कि किसी Rational number को, मतलब इसको देख के बिना डिवाइड किए, इसको देख के बिना डिवाइड किए कैसे प्रेडिक्ट करेंगे कि ये Rational number को जो डेसिमल रिप्रेजेंटेशन होगा वो टर्मिनेट करेगा या नहीं करेगा, ठीक है। चलिए कैसे प्रेडिक्ट करेंगे, how to predict without division कि एक Rational number terminating होगा या नॉन टर्मिनेट होगा। तो इसके लिए एक चीज को समझो, कोई भी rational number p by q के फॉर्म में होगा, ऑब्वियस है q zero नहीं होगा। आपको करना क्या है, सबसे पहला काम करना है कि p by q को इसके सबसे सिंपलेस्ट फॉर्म में ले आना है। अगर सिंपलेस्ट फॉर्म में आ सकता है, मतलब रिड्यूस हो सकता है, तो मान लो रिड्यूस करने के बाद ये हो गया a by B. अब डिनोमिनेटर को सिर्फ देखना है कि अगर ये डिनोमिनेटर सिर्फ टू का और फाइव का पावर में in the form of product represent किया जा सकता है, यानी कि इस डिनोमिनेटर को टू का पावर समथिंग और फाइव का पावर समथिंग के प्रोडक्ट के फॉर्म में रिप्रेजेंट किया जा सकता है, तो ही ए बाई बी कह लो या पी बाई क्यू कह लो टर्मिनेट करेगा। अदरवाइज ये नॉन टर्मिनेटिंग रेकरिंग हो जाएगा। आ रही है बात समझ में? सिर्फ टू हो सकता है, सिर्फ फाइव हो सकता है, क्योंकि सिर्फ टू होने का मतलब एन का वैल्यू जीरो, फाइव का पावर जीरो, वन, यानी कि डिनोमिनेटर में सिर्फ टू से भरा हुआ है, दो, चार, आठ, सोलह, बत्तीस। या डिनोमिनेटर में सिर्फ फाइव हो सकता है क्योंकि एम का वैल्यू जीरो हो गया उस वक्त मान लो, यानी कि डिनोमिनेटर को सिर्फ फाइव के फॉर्मेट में, फाइव के फ्रेम में लिखा जा सकता है, पाँच, पच्चीस, एक सौ पच्चीस, या दो का कुछ पावर, पाँच का कुछ पावर। That means एक ट्रिक आप ये समझ सकते हैं कि डिनोमिनेटर के फैक्टर में तीन, छः, सात, नौ ये सब नहीं हो सकते हैं। अगर ये सब होने लगे ना तो आप समझ लो कि आपका जो Rational number है वो non-terminating है मेरे भाई। क्लियर हो रहा है मेरा बात? तो आओ कुछ एग्जांपल्स देख लेते हैं। जैसे मैंने लिखा 17 बाई नाइन्टी, आपको बिना डिवाइड किए ये प्रेडिक्ट करना है कि जो Rational number है टर्मिनेटिंग हो गई या non-terminating. तो सबसे पहला बात तो सिंपलेस्ट फॉर्म में ऑलरेडी है, तो बस डिनोमिनेटर पे जाओ, डिनोमिनेटर 90 है, इसको आप कैसे, कैसे लिख सकते हो प्राइम फैक्टराइजेशन में, nine into ten that is two into five into three का स्क्वायर। तो देखो तीन आ रहा है, तो आप इससे भी समझ सकते हैं कि तीन या तीन का स्क्वायर that is nine अगर आ गया डिनोमिनेटर में तो ये non-terminating देने लगेगा। या according to the real concept आप देखो कि आप डिनोमिनेटर को सिर्फ टू और फाइव के प्रोडक्ट में नहीं रिप्रेजेंट कर पा रहे, एक तीन भी आ जा रहा है एज ए प्राइम फैक्टर, तो ये जो है ये non-terminating हो जाएगा। इतना ही बात समझना है। मान लो मैं कहता हूँ thirty two by five hundred, तो सबसे पहले इसे रिड्यूस करते हैं। रिड्यूस करेंगे तो चार आठ चार पच्चीस पाँच एक सौ पच्चीस, eight by one twenty five, one twenty five five के क्यूब में लिखा जा सकता है। तो फाइव का क्यूब मतलब क्या कि टू का पावर ज़ीरो, तो टू और फाइव के पावर के प्रोडक्ट के फॉर्म में डिनोमिनेटर को रिप्रेजेंट कराया जा पा रहा है। That means thirty two by five hundred जो होगा वो टर्मिनेट कर जाएगा, ये टर्मिनेटिंग डेसिमल देगा। एक एग्जांपल और लेते हैं, forty seven by sixty four. Reduce करना पॉसिबल नहीं है, तो बस अब डिनोमिनेटर में देखना है सिक्सटी फोर का मतलब two to the power six, two to the power six का मतलब कि फाइव भी है बट फाइव का पावर ज़ीरो है। तो डिनोमिनेटर को आपने टू का पावर और फाइव के पावर के प्रोडक्ट के फॉर्म में रिप्रेजेंट कर दिया सक्सेसफुली, that means ये जो है ये टर्मिनेटिंग होगा। तो I hope बातें आपको समझ में आ रही है कि कब कैसे प्रेडिक्ट करना है। और इवन जब जब टर्मिनेटिंग होगा, भले ही ज़रूरत नहीं है बट आप ये भी जान लो कि कितने डिजिट के बाद टर्मिनेट होगा, आप ये भी प्रेडिक्ट कर सकते हैं। फाइव में और टू में जिसका पावर बड़ा है ना, उतना डेसिमल पॉइंट के बाद टर्मिनेट कर जाएगा, डेसिमल पॉइंट के उतने डिजिट के बाद टर्मिनेट कर जाएगा। That means thirty two by five hundred को अगर आप डिवाइड करेंगे तो डेसिमल पॉइंट के बाद तीन डिजिट आएगा, because तीन पावर में बड़ा है। जब forty seven by sixty four करेंगे तो डेसिमल पॉइंट के बाद छः डिजिट और आएगा, उसके बाद टर्मिनेट कर जाएगा। सपोज करो मैं कहता हूं कि एक डिनोमिनेटर ऐसा है जिसमें टू का पावर थ्री है और फाइव का पावर फोर है, तो पावर में सबसे बड़ा है फोर, तो यहाँ पे आप कोई भी नंबर रखेंगे अगर और फर्दर रिड्यूस नहीं हो सकता है तो डेसिमल पॉइंट कुछ भी आएगा, डेसिमल पॉइंट के वन टू थ्री फोर डिजिट के बाद टर्मिनेट हो जाएगा डिवीजन। अगर आप देखना चाहें तो थर्टी टू बाई फाइव हंड्रेड आप देख सकते हैं। तो सबसे पहले पाँच से डिवाइड करते हैं, पाँच छः तीस पॉइंट पाँच चार बीस बाई हंड्रेड, यानी कि दो डिजिट के बाद और शिफ्ट करना है तो सिक्स जीरो फोर और पॉइंट। तो डेसिमल पॉइंट के तीन डिजिट बाद देखो टर्मिनेट किया, क्योंकि तीन इसके डिनोमिनेटर का जो प्राइम फैक्टराइजेशन था three is the highest power. Clear हो रही है बात? बड़े कुछ न्यूमेरिकल करते हैं इस पे बेस्ड, ठीक है। चलो पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन के ऊपर कह रहा है which of the following rational number is non terminating. Options लिखते हैं fifteen by sixteen hundred, twenty three by eight, thirty five by fifty, seventeen by six. अगर आप ट्रिक से चलेंगे तो आपको पूछा है कि नॉन टर्मिनेटिंग repeating, तो आंसर इज दिस, क्योंकि डिनोमिनेटर में तीन आ रहा है देखो। और आप कॉन्सेप्ट से चलेंगे तो आप समझ रहे हैं कि इसमें इसको टू और फाइव, क्योंकि टू का पावर फोर और फिर हंड्रेड, इसको भी टू का पावर क्यूब, इसको भी टू एंड फाइव के पावर के प्रोडक्ट के फॉर्म में रिप्रेजेंट कराया जा पा रहा है। सिर्फ सिक्स को आपको टू इंटू थ्री लिखना होगा, three is not allowed. Denominator में, डिनोमिनेटर का जो प्राइम फैक्टर है उसमें दो और पांच ही आना चाहिए, पावर कुछ भी हो। अगर नहीं है तो समझ लो कि वो टर्मिनेट नहीं करेगा, वो नॉन टर्मिनेटिंग हो जाएगा। Question number two, between two rational number A and B, A एक Rational number है, बी एक Rational number है। सपोज करो there exist another rational number, इन दोनों के बीच में और एक Rational number क्या हो सकता है, ए बाई टू नहीं हो सकता है, बी बाई टू नहीं हो सकता है, ए और बी का प्रोडक्ट बाई टू नहीं हो सकता है, बल्कि इन दोनों का एवरेज के बराबर जो है वो हो सकता है। क्लियर? आओ करते हैं question number three. That means question number two का जो आंसर ऑप्शन है वो है option number four. Which of the following pair of rational number lies between one by four and three by four? One by four और थ्री बाई फोर के बीच में कौन सा पेयर लाई करता है? Pair given in your option as two sixty two by thousand, seven fifty two by thousand. तो आप देख रहे होंगे कि सबका डिनोमिनेटर सेम है, तो आप भी सेम बनाएंगे। जब चार चार को जब सेम बनाएंगे और सेम ऑलरेडी है बट आपको थाउजेंड बनाना है, तो आप क्या करेंगे, ऊपर नीचे टू फिफ्टी से मल्टीप्लाई करेंगे। चार into two fifty will be thousand, तो जब इसको टू फिफ्टी से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा थाउजेंड, ये टू फिफ्टी, और जब इसको करेंगे तो ये होगा सेवन फिफ्टी बाई थाउजेंड।
तो इसके बीच में आना चाहिए। तो 262 बाई थाउजेंड तो इसके बाद है, ये है, बट 752 इसके बाद हो गया। दैट मीन्स इसके वजह से ये पेयर तो आंसर नहीं है। दैट मीन्स ये पेयर इन दोनों के बीच में लाई नहीं करता है। यही है, मतलब जो कॉन्सेप्ट हमने सीखा है एग्जैक्टली हम वही कर रहे हैं। हमें 100 बनाना है तो 4 में 25 मल्टीप्लाई करना है, तो 25 मल्टीप्लाई करेंगे तो ये होगा 25, ये 100, ये हो जाएगा 75 बाई 100। 24 बाई 100 ये इससे पहले आ गया, इसके बीच का निकालना है, दैट मीन्स ये भी आंसर नहीं है। 40 बनाना है यानी कि 10 मल्टीप्लाई करना है, करते हैं चलो 10 मल्टीप्लाई करेंगे तो ये होगा 10 बाई 40, ये होगा 30 बाई 40, 9 बाई 40 ये इससे पहले हो गया, ये भी आंसर नहीं हो सकता है। क्लियर? दूसरा को हम चेक ही नहीं कर रहे हैं, एक पहला ही गलत हो गया, उसके बिटवीन में नहीं आया। फिर डिनोमिनेटर को 1000 बनाना है, यानी कि अगेन 250 मल्टीप्लाई करना है, ये हो जाएगा 250 बाई 1000, ये हो जाएगा 750 बाई 1000। तो 252 बाई 1000 मतलब इसके दो नंबर Rational number के बाद आएगा, 251 बाई 1000 आएगा, उसके बाद 252 बाई 1000 आएगा, तो ये तो इसके बीच में है। 748 इससे पहले, यानी कि ये दोनों नंबर इन दोनों के बीच में है, that means this is your answer. Clear? एक क्वेश्चन और करते हैं इसी पे बेस्ड, और उसके बाद आज के क्लास को खत्म करते हैं, ठीक है। चलो क्वेश्चन नंबर 4 कह रहा है कि one by eight and two by five के बीच में out of the given 4 alternatives कौन लाई करता है। एक है six by forty, eleven by forty, seven by forty, seventeen by forty, three by forty, thirteen by forty, one by five, seven by eight. तो यहाँ तक तो काम आसान है क्योंकि सबका डिनोमिनेटर 40 करने के लिए आपको इसमें और इसमें, इसमें 5 से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा तो ये बन जाएगा फाइव बाई फोर्टी, इसमें 8 से मल्टीप्लाई करना पड़ जाएगा तो ये बन जाएगा सिक्सटीन बाई फोर्टी। आप चेक करो five by forty one by eight ही है और sixteen by forty two by five ही है। अब आपको इसके बीच में है या नहीं ये चेक करना है, इसलिए मैंने कहा आसान है क्योंकि सब फोर्टी फोर्टी यहाँ तक तो सुलझ जाएगा फटाफट से। इससे पहले वाले क्वेश्चन की तरह हर ऑप्शन के लिए मुझे चेंज नहीं करना पड़ेगा। तो सिक्स बाई फोर्टी इसके बाद तो है, इलेवन बाई फोर्टी इससे पहले, that means this is your answer. चलो बाकी चेक कर लेते हैं। सेवन बाई फोर्टी इसके बाद तो है, सेवनटीन बाई फोर्टी इसके बियॉन्ड चला गया, that means this can not be your answer. Three by forty इससे पहले आ गया, इसके बीच में नहीं आ सकता फिर। अच्छा, one by five seven by eight के लिए फिर से हमें करना पड़ेगा, तो वन बाई फाइव को अगर नीचे हमको फोर्टी बनाना है तो ऊपर नीचे एट से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा और यहाँ फाइव से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो ये बन जा, बन गया आपका एट बाई फोर्टी और ये बन गया थर्टी फाइव बाई फोर्टी, ठीक है। एट बाई फोर्टी हम एक बार कर ही चुके हैं, तो देखो एट बाई फोर्टी इसके बीच में तो आया, but thirty five by forty से काफ़ी बियॉन्ड चला गया, दैट मीन्स ये भी आंसर नहीं हो सकता।
तो Number System के क्लासिफिकेशन पे बेस्ड इतने सारे वीडियोस आपके सामने मैंने पेश किया। आप इसमें से खूब प्रैक्टिस करिए, देखिए कि आप किस, किस तरह के क्वेश्चंस में उलझ रहे हैं, कमेंट करिए, मैं उस पर बेस्ड फिर से वीडियो लाने का कोशिश करूंगा, आपको बहुत अच्छे से समझ में भी आएगा। होपफुली यहाँ तक समझ में आया भी होगा, ठीक है। इतने ही तमाम तरीके के क्वेश्चंस आपको दिखाने थे कि आप रियली ट्रस्ट करो कि हाँ Number System क्लासिफिकेशन पे बेस्ड, जिसको आप, आप क्या सभी लगभग इग्नोर करते हैं, इस पे भी क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है। तो अपना प्यार बनाए रखना, लाइक कमेंट सब्सक्राइब शेयर ये सब करते रहना। मिलते हैं बहुत जल्द Number System के नेक्स्ट वीडियो सीरीज में, दैट इज रेकरिंग डेसिमल पे जितने भी क्वेश्चंस आते हैं उसको, ठीक है। Bye, take care.